कैसे करें इस बार नवरात्रि में मैहर देवी का संपूर्ण दर्शन, जैसे कि मैहर माता का मंदिर कहाँ पे स्थित है, इस मंदिर के पीछे पौराणिक कथा क्या है, maihar station से आप मैहर देवी के धाम कैसे पहुँचे, आप कहाँ पे स्नान करें, पंद्रह रुपए में पेट भर भोजन कहाँ पे मिलेगा, नवरात्रि में अपने छोटे बच्चों के मुंडन कहाँ पे कराएं, और अंत में हम जानेंगे मंदिर में दर्शन कैसे करें, अपना सामान कहाँ पे जमा करें, वह ठगी का शिकार होने से कैसे बचें, फूल माला प्रसाद कहाँ पे लें। नमस्कार, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं हमारा चैनल AASTHA NATURE. भारत में ऐसे कई पौराणिक जगह जिनके बारे में आप न जानते हों, इन सब जुड़े कथाओं व रहस्य को जानने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों, मैं अपने वीडियो की शुरुआत maihar station से करता हूं। साथियों, आप मैहर दर्शन के लिए अगर आ रहे हैं तो आपको maihar station पे उतरना होगा। maihar station उतरने के बाद आप स्टेशन पे जाकर स्नान व शौचालय कर सकते हैं। इसका चार्ज दस रुपया प्रति व्यक्ति है। दस रुपया में आप एक घंटे तक वहां पे रुक सकते हैं। अगर आप स्टेशन पे स्नान व शौचालय नहीं करना चाहते हैं तो स्टेशन के बाहर आकर कर सकते हैं, जहां पे आपको डिलक्स शौचालय मिलेगा। अगर यहां पे स्नान व शौचालय करेंगे तो प्रति व्यक्ति पच्चीस रुपया लगेगा। अगर आप यही काम स्टेशन के अंदर करेंगे तो दस रुपया में आपका काम हो जाएगा। अब हम बात करेंगे maihar station से मैहर देवी के धाम कैसे पहुँचे। दोस्तों, maihar station के बाहर जब आप आएंगे तब आपको बहुत सारे ऑटो वाले मिलेंगे। उनसे आप बैठने से पहले किराए की बात जरूर कर लें। maihar station से maihar धाम का किराया बीस रुपया प्रति व्यक्ति है। दोस्तों, ऑटो में आप जब बैठ जाते हैं तो अगर आपसे ऑटो रिक्शा वाला बोले चलो मैं आपको होटल फूल माला प्रसाद सब कुछ दिला दूंगा, तो आप वहां पे कभी मत जाना, नहीं तो आप ठगी का शिकार हो जाएंगे, आपसे बहुत पैसा लूट लेगा। इसीलिए दोस्तों, आप स्नान व शौचालय स्टेशन व स्टेशन के बाहर ही कर लेना, ताकि मंदिर के पास जाकर ये सब करना ना पड़े। दोस्तों, अब हम मैहर माता के धाम पहुंच गए हैं। अब हम जानेंगे इस मंदिर के बारे में, आखिर यह मंदिर पूरे भारत में इतना क्यों प्रसिद्ध है, क्यों आते हैं लाखों भक्त, आइए जानते हैं।
दोस्तों, यह मंदिर मध्य प्रदेश के सतना जिले के पास ग्राम maihar में स्थित है। माता शारदा का यह मंदिर त्रिकूट पर्वत के विशाल चोटी पे मौजूद है, जिसकी ऊंचाई छह सौ फीट है। दोस्तों, यह मंदिर बावन शक्तिपीठों में से एक है। इस स्थान पे माता सती का गले का हार गिरा था, इसी कारण इस स्थान का नाम maihar पड़ा। इस मंदिर की पूजा सुबह मंदिर का कपाट खुलने से पहले आल्हा उदल करते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार आल्हा को माता का वरदान प्राप्त है। यह मंदिर पाँच सौ बाईस ईसा पूर्व का बना है। इस मंदिर के आसपास घूमने के लिए मंदिर के नीचे आल्हा उदल का तालाब, आल्हा उदल का मंदिर व आल्हा उदल का अखाड़ा मौजूद है। दोस्तों, ये सारे जगह बहुत ही रहस्यमय है। इन सारे जगह पे आप एक बार जरूर जाइए और वहाँ पे घूमिए और वहाँ का आनंद लीजिए। अब हम आपको लेकर चलते हैं maihar मंदिर के ऊपर। साथियों, सामने का जो गेट आप देख रहे हैं, इसी गेट से हमारी यात्रा आरंभ होता है। यह maihar माता का मुख्य गेट है। इसी गेट से सब भक्त जाते हैं माता के दर्शन के लिए। दोस्तों, जब आप इस गेट से एंट्री करते हैं तो गेट के अंदर से ही आप फूल, माला, प्रसाद, नारियल, चुनरी आदि ले सब सारे सामान का आपको केवल साठ रुपया देना पड़ेगा और आपके साथ में जो बैग सामान रहेगा यहीं पे आप जमा कर सकते हैं। आपको फ्री में लॉकर मिल जाएगा। आप अपना सामान लॉकर में जमा करके माता के दर्शन के लिए जा सकते हैं और अपने साथ में मोबाइल फ़ोन ले जा सकते हैं। दोस्तों, आगे आने पे हमें मिलता है दूसरा गेट, जिसे आल्हा उदल गेट के नाम से जाना जाता है। इस गेट के सामने आपको आल्हा उदल की प्रतिमा हाथी पे सवार देखने को मिलेगा। आल्हा गेट के सौ मीटर अंदर आने पे आपको मिलेगा तीसरा गेट। दोस्तों, आप अपनी यात्रा कंटिन्यू चालू रखिए। इस गेट से माता के मंदिर तक जाने के लिए आपको टोटल एक हज़ार तिरसठ सीढ़ियां चढ़ के जाना पड़ेगा और जो हमारे बुजुर्ग माता पिता होंगे उनको सीढ़ियां चढ़ने में बहुत दिक्कत होगी। वो लोग क्या करें, साधन से जा सकते हैं माता के दरबार में।
प्रेम से बोलो, जय माता दी। प्रेम से बोलो, जय माता दी। प्रेम से बोलो, जय माता दी, जय माता दी।
तो दोस्तों, फाइनली आप देख सकते हैं हम तकरीबन पाँच सौ से छह सौ के बीच में सीढ़ियाँ क्रॉस कर चुके हैं और यहाँ पे कुछ इस तरह नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। पूरे प्राकृतिक का मज़ा आप यहाँ से ले सकते हैं और जस्ट इसके बगल में आप अपनी यात्रा जारी भी कर सकते हैं। देख सकते हैं किस तरह लोग आ रहे हैं सीढ़ी के रास्ते से, आप देख सकते होंगे हमारे इस वीडियो में।
दोस्तों अब हम आ गए हैं मैहर माता मंदिर के बिल्कुल पास और बहुत जल्द आपको करा रहे हैं माता के दर्शन। नवरात्रि से मैं पहले आया हूं, इसलिए आपको भीड़ भाड़ थोड़ा कम देखने को मिलेगा।
जय माता दी, जय माता दी।
दोस्तों मैं अब मंदिर के अंदर प्रवेश कर चुका हूं और आपको माता मैहर देवी का प्रतिमा थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा होगा। मंदिर के अंदर वीडियो बनाना, फोटो खींचना सख्त मना है, लेकिन मैंने आपके लिए यह वीडियो थोड़ा रिस्क लेकर बना रहा हूं ताकि माता का दर्शन आप कर सकें घर बैठे। तो साथियों फाइनली अब हम दर्शन करके मंदिर के बाहर आ गया हूं। बाहर आने के बाद आप मंदिर के परिसर में घूम सकते हैं और सेल्फी फोटो का आनंद ले सकते हैं। दोस्तों यह माता का मंदिर बहुत ही रोमांचक जगह पे स्थित है। मंदिर के ऊपर से आप नीचे का नज़ारा देख सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको लेकर चलता हूं आल्हा उदल के व्यू पॉइंट के पास, जहां से दिखाई देता है आल्हा उदल का मंदिर तालाब अखाड़ा। साथियों सामने देख सकते हैं आल्हा उदल का अखाड़ा वह तालाब मंदिर आपको दिखाई दे रहा होगा। इस जगह पे आपको लेकर चलूंगा इसके दूसरे भाग में। दोस्तों माता के दर्शन करने के बाद अब हमें बहुत तेजी से भूख लग रहा है। अब हम आपको लेकर चलेंगे जहां पे मिलता है पंद्रह रुपए में पेट भर भोजन। दोस्तों मैहर माता मंदिर से नीचे उतरने के बाद आप सीधे चले जाइए आल्हा उदल अखाड़े मार्ग के पास और सामने देखेंगे आपको मिलेगा एक बहुत बड़ा होटल जैसा घर, जिसके ऊपर लिखा रहेगा माँ शारदा अन्नकूट ट्रस्ट शारदा धाम मैहर। दोस्तों भंडारा का समय सुबह ग्यारह बजे से लेकर दो बजे तक चलता है और मंगलवार को बंद रहता है। जैसे ही आप इसके अंदर जाएंगे आपको एक पर्ची लेना पड़ेगा। पर्ची की कीमत पंद्रह रुपया होगा। इस पर्ची को लेकर आप सीधे अंदर चले जाइए और अंदर आने के बाद दूसरे मंजिल पे चढ़ जाइए। आपको वहां बहुत सारे लोग खाना खाते दिख जाएंगे। बस पर्ची दिखाकर आप भी प्लेट उठाकर भोजन खाना शुरू कर दीजिएगा।
भोजन में आपको पूड़ी, सब्जी, दाल, चावल आदि खाने को मिलेगा। अब हम अंत में जानेंगे अपने बच्चों का मुंडन कहां और कैसे कराएं मैहर देवी के धाम में। मैहर माता मंदिर आल्हा गेट के पहले दाहिने साइड में आपको एक बड़ा सा हॉल देखने को मिलेगा। हॉल के अंदर आप चले जाइए। अंदर जाने के बाद आपको काउंटर से सौ रुपये की पर्ची कटाना पड़ेगा। पर्ची कटाने के बाद जो नाऊ पंडित हैं उनको पैसा आपको अलग से देना पड़ेगा। जो भी पैसा लगेगा आप उनसे बात कर लीजिए, उसके बाद मुंडन करवाइए। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में हमें एक बार ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।